बिस्मिल्लारमान विराई, आज हम बना रहे हैं गाजर का हल्वा जिसके लिए हमने बांगते लोग आजरे नहीं है और उनको कदुकश करके एक ग्लास पानी का डालगे उपर पकने के लिए रखाए और उनको अच्छी तारह जब यह गल जाएंगी तो फिर हम इसमें बाकी चीज़ें आड़ करेंगे अभी हम इसको पकने देंगे हल्की आज पर ताके यह अच्छी तरह गल जाएंगे अब बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएंगे यह देखे गाजरेंच वह गल गहीं अच्छा से और पानी बी तकरीमा फूष्ट हो गाएंगे अब हम इसमें डालेंगे मलाई तक हम इसमें डाल देखे जिल दालेंगे अब इसमें मलाई चीनी अट करेंगे और इसको अच्छी से पकाएंगे यह देखे तकरीबन चार कप मलाई है हमारे पास जो हम इसने आड़ करेंगे यह देखे चार कप मलाई के डाले हमने और चारी कप हम चीनी के डालेंगे अब हम इसको पकने रहेंगे देखे चार से पांच अदर हमने लाईची डाली है अब हम इसका चमच लाते हैं इसको पकाएंगे पानी चीनी का फूश्क हो जाएगा तो इसको अच्छे से दिनेंगे कि दूद की ताजा दूद की जो बलाई विया उसके देस नजे का होता है और इसमे डेसी गी भी होता है इसलिए अगर आप कोया नाम डालना चाहें तो मलाई डाल के इसको पका सकते हैं से जहें पेस्ट भी मज़े का होगा कुश्कू पी और इसका जै कि यह वी नहीं होगा ज्यादा लाइट रहे का और खाने में वह दार होगा अभी इसका पानी कुश्क करके उम आपको दिखा संब को भूना है और देसमें पाकची राट करनें जैदा है वालाई इसमे मिक्स ह बहुत अच्छे खुश्प हो आ रही है इसकी जैसे घी की अभी हम इसके अच्छे के दूनेंगे पानी इसका पुश्प कर लेंगे जब तक कि यह हलका हलका घी छोड़ दें किरे के बलाई कुश्प हो गई और तो हल्वा हमारा घूंड़े हम इसमें हमने तकरीबन आंदा लिटर दूर कर डाले इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे जीनी ने पानी चोड़ा हुआ है इसको भी हम अच्छे से कुश्प करेंगे और दूर को जब यह कुश्प हो जाएंगे तो फिर इनको भूननेंगे अब है यह देखें है हमारा बूंदे हम पानी बिल्कुल खुश्प हो गया हुए इसको तरी दर और भूनेंगे और इसके बार इसमें हम इवाहेट करेंगे यद लगजिब से पिया है यदों आफ़ यदब पिया करी हो करी है अर्ट सीदिकिया जररस उसे ईट करना दो भार भगी उबाड़ा हुआ है कर दो लिए हम एुधे है लेटे के उचेकल पाद है अर्टानाभी गाइटार है इसका पानी गाजर का भी और शीनी का भी था है और जो दूद्स है वो अच्छी तरह पुश्ट हो गई है और मलाई भी इसमें जहें वो निक्स हो गई है बहुत ही मज़े का उसकुदार और लाइट खल्वा है जो दोल्बी नजम हो जाता है यह देखे हैं हमारा मज़े का यमी सा हल्वा जो है वो त्यार हो गया है अभी ट्राइब कीजिएगा और मुझे अपनी दौह में याद रखिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा शुक्रिया अलाफेज